लेकिन एक बात बताओ अगर हम समाज सेवी हैं तो हमें इसका परचार क्यों करना पड़ता है आप किसी भी सहर में चले जाओ समाज सेवियों के होल्डिंग्स आपको मिलेंगे लिखे हुए ये समाज सेवी फलाने समाज सेवी ये फलानी समाज के समाज सेवी हाँ या ना सही बताओ मिलेंगे कि नहीं अज़े जब आप समाज के सेवी हो मतलब समाज की सेवा करने वाले तो उसका परचार तो समाज को करना चाहिए आज हमारा समाज कहां जा रहा है किसी ने प्ला मैंने एक दिन और कही थी वाद हमारे समाज का चारित्रिक भेंग कर पतन हो रहा है हो रहा है कि नहीं समाज में जो को चंद पैसे कमा लेते हैं उनका बोलवाला है समाज सेवा किसको कहते हैं जो सबसे नीचे है आपके समाज में आप उसकी सेवा करो बड़े कियां जाके सुरूट उमद मारो वो तो उस लाइक है, वो अपने आप कर लेगा जो कुछ करना है असली समाज की सेवा की जरुवत किसको है जो हमारे समाज में सबसे छोटी लेविल पे नीचे खड़ा है जिसकी एक समय की रोटी भी नहीं है हम उसकी सेवा करें हम उसके साथ खड़े हो और उसका भी प्रचार न करें एक जगे हम समाज सेवा देख रहे थे कोरो ना में कोई कि कुछ देने गए थे केला बेला बांटने गए थे केला महाराई 15 केला एक आदमी को एक पैकेट में 15 केला दे रहे थे और फोटो की चवाने वाले कम से कम 35 थे अब यह सेवा है कि प्रदर्शन है जवाब दीजी हमने कल एक हमकल गंगा जी गए यहां से कथा के बाद सीधे चले गए कल हमें एक बच्ची मिली हो वह आई नहीं हमने कहा था तू आना बेटा आई नहीं आई ना हमने उसके लिए कुछ विवस्ता करके रखी थे कि तुम आओगी तुम तुमको वहीं चोटी से चार में पढ़ती फूर्थ क्लास में कि उसका दुख देखने योग सुनाने योगी भी नहीं है रो रही थी परेशाम थी तो हमने का हम आजाओ करेंगे कोई सेवा जो हमसे बन पढ़ेगी समाज सेवा की बात हम कर रहे थे यहां किसी को अपने लिए भी हम कह रहे हैं कई बार हमें भी फोटो कराना पड़ता हैं हमारे भी फोटो अपने देख्या हों लेकिन वो ट्रेश्ट के होते हैं वो हमारे नहीं होते जो धन आप देते हो इस ट्रेस्ट को ट्रेस्ट फिर उससे जो कारे करता है वो हम आप तक पहुंचाते हैं, उसमें हमारा personal कोई matter नहीं है, और जो हमारा personal होता है, वो हम कभी किसी को नहीं बताते हैं, हम आपको भी नहीं बताते हैं, हम करते ही नहीं तो बताएंगे कहां से, हम कुछ करते ही नहीं, यही समझा, लेकिन personal हम नहीं, समाज सेवा का मतलब हम कह रहे थे सबसे बड़ी समय समाज में आवश्यक्ता क्या है बताइए बताइए सबसे बड़ी आवश्यक्ता मेरी नजर से अगर देखो तो आज समाज में सबसे बड़ी आवश्यक्ता है समाजिक चारित्रिक उत्थान की कि हमारा चारित्री को थान हो जो पतन हो चुपा इतना लंबा पतन है महाराज मैंने फिर कहा था बाप के यहां बेटी सुरक्षित नहीं बहु के ससुर के साथ बहु सुरक्षित नहीं बहु के साथ बहु सुरक्षित नहीं बहु के साथ बहु सुरक्षित नहीं इससे बड़ पतन और क्या ओगा यह भारत है लंका में भी इतने बुरे काम नहीं होते थे लंका में भी सुपड़ का सुरक्षित थी थीक नहीं हम राबन को रख्यस कहते हैं अंदर जहांके कभी कि हम लोग कितने बड़े रख्यस हैं हम किसी की इस्तरी के सामने चले जाएं वो डड़ जाती है पता नहीं यह क्या करेगा बाहर की नहीं अपनी अपने घर की रेलिटेप्स और हम करें समाज को अरे जाओ जूटा आत्मी समाज नहीं है चार के लिए बांट कर कोई समाज से भी नहीं हो सकते हम लोग आज अगर सबसे ज़्यादा जरूवत है समाज को तो समाज को उत्थान चाहिए वो चरित्रिक लेविल पे जहां बेन बेटिया निकल जाएं तो यह कहें कि मेरे बाप, मेरे भाई, मेरे चाचा खड़े, सब समाज के लोग मेरे अपने किसी को भी आप से नजर चुराना ना पड़े, तब समझना तुमारा भारत विकास कर रहा है यह जो पड़े लखे हैं न, हिनोंने बेन जी के जगे भाबी जी कहना सुरू कर दिया, फ्रेंड कहना सुरू कर दिया, जिससे यह लोग निकम्मापन कर सके में भारत की माता वेनों से कहना चाहूंगा, जो भाबी जी और फ्रेंड कहना चाहे न, उनसे साबदान देना, इनमें रावण बैठा हुए, राक्यस बैठे हुए, इनसे जितना बचों की उतना जाद आच्छा जो कहे न, भाबी जी, साबदान, नजरे अच्छी नहीं हो से, अगर नजरे अच्छी है तो बेहन जी कहना, बेहन में आपके लिए क्या कर, बोलना, हिम्मत है तो, रखना, अगर समाज के प्रती बफादार है तो बोल बेहन जी, बोलो मैं गलत कह रहा हूं, बोलो, काओ मैं गलत कह रहा हूं, हिम्मत है तो काओ, क्या ये समाज को थान नहीं होना चीए, होना चीए कि नहीं, प्रश्न वो, कार्य वो, जो समाज को प्रेड़ना दे सके, सुकोदेव जी माराज से प्रश्न किया परिक्षित ने कौन सा, जिसकी मरत्यु निश्यत है वो क्या करे, समाज के हित के लिए प्रश्न है ये, राजा परिक्षित के लिए नहीं है अकेला क्योंकि मुरत्यू तो हम सब के होनी है और मैं जिस समाजिक उत्थान की बातें कर रहा हूँ यह समाजिक उत्थान हमारे पूरे देश के लिए है पूरे समाज के लिए हमारे सनात्मियों के लिए अगर बेहन बेटियां सुरक्षित होएंगी अब बेहन बेटियां भी समझ लें बाईयों को भी सुरक्षित रखना यह भी निवेदन है आपसे आज-कल तो कोई बड़ी चीज हो गई है एक सेकेंड में कुछ भी कह देती अच्छा जांकते नहीं हो तुम कानून अमारे पक्षि में है पर बेहन जी आपके भी घर में भीया है उसके भी घर में कोई देवियां है समाज को थन तब होगा जब हम दौनों एक दूसरे के आधर करें सम्मान करें माता है बहन अपने लेबिल से आधर करें और भाई लोग अपनी माप हमारे हैं कितना बड़ा विचार है देबियों के लिए पराई पुरुष को पृत्र बाई और पिता की समान देखना चाहिए यह हमारी रिषी परमपरा है हमने रिषी परमपरा का अनादर किया जिसके कारण नम दुख पारे.